नमस्कार, मेरा नाम है DR SUNIL KUMAR RANA और आज जो मेरा विषय है वो है BASAL CELL CARCINOMA, जिसको skincancer कहते हैं। बेसल सेल एपिडर्मिस में पाए जाते हैं, जो आउटर मोस्ट पार्ट होता है आपके स्किन का, और उनके बेस में मिलते हैं। इनका एक काम होता है कि हेल्थी सेल्स को प्रोड्यूस करती हैं और जो ओल्डर सेल्स होती हैं इनको आउटर मोस्ट लेयर में लेके जाती है, वहां से वो शेड ऑफ होकर निकल जाता है। ये इसका एक रूटीन फंक्शन है। लेकिन कभी-कभी इसके डीएनए में म्यूटेशन होती है बेसल सेल्स के, और ये बहुत एबनॉर्मल सेल्स को प्रोड्यूस करता है, जिससे कि पूरे सेल्स एक्यूमुलेट हो जाते हैं स्किन के ऊपर और एक कैंसरस लीजन या ट्यूमर का फॉर्म ले लेते हैं। ये उन लोगों में बड़ा कॉमन होता है जो धूप में बहुत ज्यादा रहते हैं और उस चमड़े पे ज्यादा देखने के लिए मिलता है जो धूप में ज्यादा ओपन रहता है, जैसे कि फेस के पास, चेस्ट के पास, नेक पे या अपर बैक पे देखने के लिए मिल जाता है। हम बात करते हैं इसके सिम्टम्स या लक्षण क्या होंगे। अगर आपका स्किन फेयर है तो आपके चेहरे के ऊपर या शरीर के ऊपर ये पिंकिश कलर का या हल्का सिल्वरिश या वाइटिश रंग का लीजन देखने के लिए मिलता है। इसमें ब्लड वेसल बहुत प्रोमिनेंट होते हैं, यानी आपको खून की धारियां, ब्लड के धारियां बड़ा इजीली देखने के लिए मिल जाती हैं। कभी-कभी उसमें अगर चोट लगे या आप खुरच देते हैं तो ब्लीडिंग होती है और बाद में स्कैब फॉर्मेशन ही पपड़ी सी उसके ऊपर जम जाती है। अगर आपका स्किन डार्कर होता है तो ये हल्का ग्लॉसी, अ, ब्लैक, हल्का चमकदार काले रंग का दिखता है या ब्राउन रंग का दिखता है। इसमें कभी-कभी ये हल्का फ्लैट होता है या कभी-कभी इरेगुलर मार्जिन लिए हुए होता है। इसमें अगर आपके स्किन के ऊपर कहीं पर जख्म बनता है या सोर बनता है तो जनरली वो जल्दी हील नहीं होगा और वो cancer हो सकता है। अब हम बात करते हैं इसका कॉज क्या है। जैसे हमने बताया था ये एक म्यूटेशन की वजह से होता है डीएनए में, किसके, बेसल सेल्स के, तब ये कंडीशन देखने के लिए मिलती है, जिससे कि जो सेल्स हैं वो बहुत ज्यादा एक साथ बनना शुरू करती हैं। जो सारी एबनॉर्मल सेल्स होती हैं वो स्किन के बाहरी भाग पे एक्यूमुलेट हो जाती हैं और एक कैंसरस ट्यूमर का एक ये रूप ले लेती है। जो लोग धूप में बहुत ज्यादा रहते हैं, सन टैनिंग बेड्स का यूज करते हैं, सन लैम्प्स का यूज करते हैं, उनमें ये बीमारी ज्यादा कॉमनली देखने के लिए मिल जाती है। अब हम बात करते हैं इसके रिस्क फैक्टर्स कहाँ हैं, किसमें ये बहुत कॉमनली मिल जाता है। पहला उन लोगों में जिनका स्किन बहुत फेयर है, दूसरा जो लोग धूप में बहुत ज्यादा रहते हैं, जिनकी कोई जेनेटिक हिस्ट्री है या ऐसी कोई रेयर जेनेटिक disease है या कोई ऐसी मेडिकेशंस पे है जैसे इम्यूनोसप्रेसेंट, उनमें देखने के लिए भी ये बीमारी मिल जाती है। सेकेंडली, जो लोग आर्सेनिक के कॉन्टैक्ट में बहुत ज्यादा रहते हैं उनमें भी कंडीशन देखने के लिए मिलती है। अगर ऐसा कुछ भी होता है, आपको लक्षण दिखे तो तुरंत अपने नजदीकी डॉक्टर को आपको दिखा लेना चाहिए। हम बात करते हैं इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं। देखिए, पहला कॉम्प्लिकेशन तो यही है कि बार-बार रिकरेंट हो सकता है। ऐसा नहीं है कि BASAL CELL CARCINOMA को आपने एक बार ट्रीट किया दोबारा नहीं आ सकता। इसलिए जब भी हम इसको ट्रीट करते हैं तो इसके मार्जिन्स का फिर हम लोग स्कैन वगैरह भी करते हैं, टेस्ट के लिए भेजते हैं, ताकि पता चले कि भाई नॉर्मल सेल्स में कहीं कैंसरस का लीजन या सेल्स तो नहीं है। सेकेंडली जो इसमें मिलता है वो है कि कभी-कभी cancer मेटास्टैटिक या फैल भी जाता है और बॉडी पार्ट्स में या और ऑर्गन्स में, तो इसके लिए आपको अपना रूटीन चेकअप कराते रहना पड़ता है।
अब हम बात करते हैं इसकी जांच कैसे कर सकते हैं। तो सबसे इसका कॉमन जांच है वो है बायोप्सी, यानी कि वहाँ का हल्का सा मांस काट के आप माइक्रोस्कोप के नीचे चेक करके देख सकते हैं कि भाई ये कैंसरस है भी कि नहीं है। प्रिकॉशंस लेने की अगर हम बात करें तो आपको धूप से बचना चाहिए। ये बीमारी बेसिकली धूप से होती है। सनस्क्रीन लगा के बाहर निकलिए अगर निकलना पड़े, अच्छे से बदन को कवर करके निकलना चाहिए। और अगर ऐसे कोई भी लीजन दिखे तो आप अपने टेस्ट करा सकते हैं या अपने आप को डॉक्टर के पास दिखा सकते हैं। अगर हम इसके treatment की बात करते हैं तो इसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन है कि इसको आप रिमूव करवा दीजिए, यानी सर्जिकल एक्सिशन करा देना चाहिए इस चीज़ का। सेकेंडली कुछ रेडिएशन थेरेपीज वगैरह भी इसमें दी जाती हैं या टॉपिकल ऑइंटमेंट्स या क्रीम्स इसमें दी जाती हैं। और अगर ये बदन पे फैल गया है तो कीमोथेरेपी वगैरह होती है। अगर आपको कभी भी ये चेहरे के पास, स्पेसिफिकली हम लोग इसको नाक के पास या चीक्स के पास देखते हैं, और बहुत कॉमनली लोगों के नेक या अपर बैक पे देखने के लिए मिलता है, जहां पर सूरज की किरणें ज्यादा पड़ती हैं। इसलिए अगर ऐसा कोई भी काले रंग का ग्लॉसी सा चमकदार या हल्का सा स्किन कलर का इरेगुलर मार्जिन लिए हुए ऐसा लीजन है तो वो BASAL CELL CARCINOMA हो सकता है। ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर आपका कोई भी क्वेरी होता है तो कमेंट सेक्शन बताइए, हम आपको जरूर रिप्लाई करेंगे। धन्यवाद।